नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं simple one vs Ola S one air. दोनों ही ज़बरदस्त इलेक्ट्रिक स्कूटर है, किसी फीचर में कोई भी कम नहीं है। यहाँ पर दोनों एक से बढ़कर एक है। तो आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे Simple One और Ola S one के कंपैरिजन के बारे में, कौन सा बेस्ट है, कौन सा आपको लेना चाहिए, किसके अंदर क्या फीचर्स मिलते हैं और किसके अंदर आपको क्या क्या चीज़ें नहीं देखने को मिल जाएगी, क्या फीचर्स मिल जाते हैं, ओला में आपको क्या फीचर्स मिलेंगे, Simple One में आपको क्या मिलेगा, सब जानकारी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है गाइस, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर इस टाइप की डेली वीडियोस आती रहती है। अपन बात करें यहाँ पर Simple One और Ola S one air के कंपेरिजन के बारे में, तो सबसे पहले बात आती है Ola S one air एक बार फुल चार्ज होने पर सत्तासी किलोमीटर आराम से चल जाता है। वहीं इसमें टॉप स्पीड की बात करें तो पचासी के एम पी एच की आपको टॉप स्पीड देखने को मिल जाती है। वहीं पर Simple One की बात करें तो इसमें चार पॉइंट आठ किलोवाट की आपको बैटरी पैक दिया गया है, जो काफ़ी अच्छा और पावरफुल है और Ola S one से भी काफ़ी ज़्यादा बेटर आपको देखने को मिलता है। वहीं अपन इलेक्ट्रिक टू व्हीलर कंपनी के बारे में बात करें तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक जो मार्केट है वो अपनी अलग ही पहचान रखता है और वहीं Simple One energy हाल ही में अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर Simple One के नए वर्जन को लॉन्च करने की घोषणा कर दी है। इलेक्ट्रिक टू व्हीलर मार्केट में अपनी अलग ही पहचान रखता है। वहीं Simple One energy ने हाल ही में अपने ईवी स्कूटर Simple One के नए वर्जन को लॉन्च कर दिया गया है और इसकी घोषणा भी की है, जिसके बाद टू व्हीलर लवर्स इन दोनों को आपस में कंपेयर कर रहे हैं। आइए आपको हम इसकी कीमत भी बताएंगे, फीचर भी बताएंगे और जिसके बाद अपनी पसंद का स्कूटर आप ले सकते हो, आपको आसानी हो जाएगी ये वीडियो देखने के बाद। तो अपन सबसे पहले Ola S one की यहाँ पर टॉप स्पीड के बारे में बात करें तो Ola S one जो एयर है वो सत्तासी किलोमीटर एक चार्ज के अंदर चलता है और वही टॉप स्पीड की बात करें तो आपको पचासी के एम पी एच की टॉप स्पीड देखने को मिल जाती है। इसका कुल वजन की बात करें तो निन्यानवे के जी इसका कुल वजन आपको ओवरऑल वेट देखने को मिल जाएगा और यह चार से पाँच घंटे के अंदर फुल चार्ज हो जाता है और इसमें फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। स्कूटर में सत्ताईस सौ वोल्ट की पावर और सीट हाइट की ऊंचाई आपको देखने को मिलती है। तो इसकी बैटरी तो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और सीट हाइट की बात करें तो आपको सात सौ बानवे एम एम की सीट हाइट देखने को मिल जाती है। वहीं पर इसकी शुरुआती कीमत की बात करें तो आपको चौरासी हज़ार में देखने को मिलती है, जयपुर राजस्थान एक शोरूम है और यह तीन वेरिएंट के अंदर आता है और इसमें पूरे पांच कलर आपको देखने को मिल जाते हैं। और इसके टॉप वेरिएंट की बात करें तो ये आपको एक लाख नौ हज़ार के अंदर इसका टॉप मॉडल देखने को मिलता है और सेफ्टी के लिए इसमें कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम भी आपको देखने को मिलता है। वहीं अपन बात करें इसकी कर्वी बॉडी पैनल और सिंगल पीस सीट की, तो इसमें ट्विन प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको देखने को मिलते हैं और कर्वी बॉडी पैनल आपको देखने को मिल जाएगा। सिंगल पीस सीट और मिरर भी आपको देखने को मिलता है। इसमें फ्लैट फुटबोर्ड दिया गया है, इसमें टी एफ टी स्क्रीन आपको देखने को मिल जाएगी।
स्मार्टफोन कनेक्टिविटी आपको देखने को मिलेगी, राइडिंग मोड्स आपको देखने को मिलेंगे, रिवर्स मोड देखने को मिल जाएगा, साइड स्टैंड अलर्ट आपको देखने को मिल जाएगा, ओ टी ए अपडेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद music playback, remote boot lock आपको देखने को मिल जाएगा, नेविगेशन और प्रोडक्टिव मेंटेनेंस जैसे फीचर आपको देखने को मिलते हैं। इसमें चौंतीस लीटर का अंडर सीट स्टोरेज आपको देखने को मिलता है। इसका ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो एक सौ पैंसठ एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलेगा। वहीं व्हील बेस की बात करें तो तेरह सौ उनसाठ एम एम का आपको व्हील बेस देखने को मिलेगा, जिसमें इसे कम जगह में मोड़ने और चलाने में आसानी होती है। यह महज साढ़े चार सेकंड में जीरो से चालीस की स्पीड आराम से पकड़ लेता है, जो काफ़ी अच्छी है और काफ़ी पावरफुल आपको देखने को मिलता है। अब अपन बात करें simple one E V scooter की सिंगल चार्ज के बारे में, तो आपको दोस्तों कंपनी तेईस मई दो हज़ार तेईस को नए क्लेवर में simple one को लॉन्च करेगी। और वही बात करें यह प्रीमियम सेगमेंट इलेक्ट्रिक स्कूटर होगा। यह स्कूटर एक बार फुल चार्ज होने में दो सौ छत्तीस किलोमीटर चलेगा, यानी कि बहुत ही ज़्यादा रेंज आपको देने वाला है। एक चार्ज के अंदर दो सौ छत्तीस किलोमीटर बहुत ही ज़्यादा होते हैं। अभी तक कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर यहाँ पर इतना रेंज नहीं दे रहा है। वहीं अपन बात करें इसमें चार पॉइंट आठ किलोवाट का बैटरी पैक दिया गया है। इसमें आपको बहुत सारे कलर देखने को मिलते हैं। बेजन ब्लैक कलर देखने को मिल जाएगा, नामा रेड देखने को मिल जाएगा, ऑरेंज ब्लू कलर देखने को मिल जाएगा और लास्ट कलर की बात करें तो आपको यहाँ पर ग्रेस वाइट चार कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं। अनुमान है कि इसकी शुरुआती कीमत आपको एक लाख दस हज़ार एक शोरूम देखने को मिलेगी। जयपुर राजस्थान एक शोरूम यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। और इस स्कूटर में साढ़े आठ किलोवाट की आपको पावरफुल मोटर देखने को मिलेगी, जो seventy two N M torque का आपको यहाँ पर टॉर्क देती है। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी टॉर्क जनरेट होती है और आपको काफ़ी पावरफुल इलेक्ट्रिक स्कूटर देखने को मिल जाता है। अब इसके फीचर्स की बात करें तो स्कूटर में दो सेकंड में जीरो से चालीस के एम पी एच की टॉप स्पीड आप पकड़ लेता है, जो काफ़ी अच्छी है। वही इसकी टॉप स्पीड काफ़ी अच्छी रहने वाली है और मेन हाईलाइट फीचर ही इसकी टॉप स्पीड है। तो इसकी टॉप स्पीड अगर मैं आपको बताऊं तो एक सौ पाँच के एम पी एच की इसकी टॉप स्पीड आपको मिलती है। इसमें तीस लीटर का बड़ा आपको अंडर सीट स्टोरेज देखने को मिलेगा। और अपन स्कूटर की बात करें तो स्कूटर में आपको डिजिटल टच स्क्रीन देखने को मिलेगा। इसमें म्यूजिक, ब्लूटूथ, फ़ोन कनेक्टिविटी जैसे कई फीचर आपको दिए गए हैं। तो काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर के साथ दोस्तों simple one लॉन्च हुआ है। वहीं ओला एस वन एयर की बात करें तो उसमें भी फीचर के मामले में वो भी कम नहीं है, लेकिन simple one थोड़ा सा ज़्यादा है। तो दोस्तों प्राइस भी लगभग सेम है और फीचर आपको simple one के अंदर ज़्यादा मिल रहे हैं। तो अब आपको सीधा क्लियर हो गया होगा कि simple one अच्छा है या ओला एस वन अच्छा है। अगर आपको दोस्तों ओला पर ट्रस्ट है तो आप ओला पर जा सकते हो, अगर आपको simple one पर ट्रस्ट है तो simple one पर जा सकते हो। फीचर के मामले में कोई कम नहीं है, लेकिन अगर आपको रेंज ज़्यादा चाहिए, टॉप स्पीड ज़्यादा चाहिए तो आप simple one पर जा सकते हो। लेकिन नहीं कि मुझे आराम से सिटी राइड करनी है और ज़्यादा स्पीड पर स्कूटर नहीं चलाना है और थोड़ा बहुत अच्छा ही स्कूटर चाहिए तो आप ओला एस वन एयर पर भी जा सकते हो। अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा और दोस्तों डाउट क्लियर हो गया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।